नमस्कार, आदाब दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel mister John Infratech creation में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Oil Based Paint एवं Water Based Paint में क्या अंतर है, इसको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और market में कौन से पेंट उपलब्ध हैं। दोस्तों, बता दूं मैं आपको कि ये पेंट को किन सरफेस में हम काम लेंगे, इनकी लाइफ क्या है, कौन सी company के पेंट market में उपलब्ध है। आइए सबसे पहले बात करेंगे oil paint, जिसे एनामल पेंट भी कहते हैं। इसको काम में लेते वक्त तारपीन मिलाया जाता है एवं इस पेंट को क्लीनिंग करने के लिए भी तारपीन ऑयल काम में लेते हैं। तारपीन ऑयल की जगह हम थिनर या पेट्रोल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे पेंट जल्दी सूखता है। अब हम बात करेंगे वाटर पेंट। वाटर पेंट में पॉलीमिक्स या लेटेक्स पिगमेंट का इस्तेमाल होता है। इसे पतला करने के लिए, जैसे कि नाम से आप जानते हैं, वाटर पानी का इस्तेमाल किया जाता है और पानी से इसमें जो दाग धब्बे फ्लोरिंग पे गिरते हैं उनको साफ किया जाता है। वाटर पेंट का इस्तेमाल हम घर की दीवारों पे किया जाता है मुख्यतः। अब हम बात करेंगे इनका इस्तेमाल। oil paint को हम लकड़ी एवं लोहा पर इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि हम फर्नीचर में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा एक कोट oil paint लगाने से पहले प्राइमर यानी कि इस्तेमाल करें एवं दो कोट पेंट का इस्तेमाल करें। वाटर पेंट आप यदि इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे दीवारों पर यूज किया जाता है। यह दो तरीके से काम में लिया जाता है। एक तो घर के अंदर की तरफ, जिसे हम इंटीरियर कहते हैं, और दूसरा है घर के बाहर की दीवारों पर हम काम में लिया जाता है, उसे एक्सटीरियर पेंट कहते हैं। यदि आप इसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो सर्वप्रथम आप दो कोट पुट्टी घर के अंदर करवाएं या बाहर करवाएं, इसके बाद एक कोट प्राइमर का और फिर दो कोट वाटर पेंट का करें आप। अब इसकी ड्यूरेबिलिटी लाइफ की यदि हम बात करें तो इंटीरियर यानी घर के अंदर की पेंट की लगभग दो से पाँच साल तक चलता है और एक्सटीरियर पेंट यानी कि घर के बाहर जो हम पेंट करते हैं उसकी मियाद दो से तीन साल होती है। यह सब निर्भर करता है दीवार के ऊपर प्लास्टर की। यदि प्लास्टर जल्दी उखड़ जाता है तो पेंट जल्दी रिमूव हो जाता है।
और या सीलन की वजह से रिमूव हो जाता है। तो अच्छी तरह दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा, जब भी आप प्लास्टर करवाएं तो उसकी तराई सात से दस दिन तक ज़रूर करवाएं। यदि आप प्लास्टर के ऊपर वीडियो चाहते हैं, प्लास्टर करते वक्त किन बातों का हमें सावधानी रखनी चाहिए, तो इसके ऊपर आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करें, प्लास्टर लिख के कमेंट करें, ताकि मैं उसके ऊपर नई वीडियो बना सकूं। अब हम बात करेंगे दोस्तों उपलब्धता, यानी market में किन किन company के पेंट हमें उपलब्ध है। जैसे कि oil paint में नेरोलेक company का भी पेंट है, एशियन पेंट company के उपलब्ध हैं, बर्जर भी उपलब्ध है। सबसे पहले हम बात करेंगे water based paint. इसमें इंटीरियर में एशियन company का Tractor emulsion, अपोलो एवं रॉयल पेंट उपलब्ध है। एक्सटीरियर में अल्टीमा एशियन पेंट में उपलब्ध है। बर्जर company, नेरोलेक इन कंपनियों में भी उपलब्ध है। मैं इसकी डिटेल चर्चा नहीं कर रहा क्योंकि video लंबा हो जाएगा। दोस्तों अब हम बात करेंगे प्लास्टिक पेंट। दोस्तों water based और oil paint के अलावा भी एक पेंट हमें market में उपलब्ध होता है, जिसे हम आम चाल भाषा में वो प्लास्टिक पेंट बोल देते हैं। यह एक तरह से दीवार का ही पेंट होता है। इसमें क्या थोड़ी शाइनिंग ज़्यादा होता है, थोड़ा महंगा होता है। एशियन पेंट की बात करूँ तो इसमें रॉयल नाम से ये उपलब्ध है और बर्जर company में बात करूँ तो ये सिल्क नाम से उपलब्ध है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और अधिक जानकारी आपको पेंट संबंधी चाहिए या किन किन बातों की हमें सावधानी रखनी चाहिए तो मुझे आप कमेंट करें पेंट लिख के। मिलते हैं एक नई video में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।